अपराधों पर अंकुश की मांग को लेकर पूर्व विधायक ललित मीणा ने नाहरगढ़ पुलिस के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर पुलिस महानिरीक्षक के नाम ज्ञापन सौंपा। पूर्व विधायक ललित मीणा ने मुख्य चौराहे पर स्थित मंडी पर लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि इस सरकार में अपराधों की संख्या लगातार बढ़ रही है। नाहरगढ़ के मोतीपुरा में लगभग 18 लाख के सोने चांदी के आभूषण और नकदी चोरी के मामले में अभी तक पुलिस कोई सुराग नहीं लगा पाई है। पूर्व विधायक ललित मीणा ने प्रदर्शन के दौरान सरकार के आदेशों की खुलकर धज्जियां उड़ाई और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं किया। नहर में अज्ञात युवक के कूदने की खबर पर कोटा के नगर निगम रेस्क्यू टीम युवक की तलाश में जुट गई और काफी मशक्कत के बाद गोताखोरों को सफलता मिली। वहीं युवक के शव को पुलिस को सौंप दिया गया है।
कल 3:30 पे, लगभग 3:30 PM पे अग्निशमन केंद्र पर रनिंग कॉल, कुछ लोग एकदम भागे हुआ है और बोला कि हमारा एक कोई व्यक्ति है जो इसमें नहर में गिर गया है, तो वो नशे की हालत में ऐसा बता रहे थे, तो वो गिर गया है और उसको यहाँ पर ट्रक जो मिनी ट्रक यूनियन है वहाँ तक तो उसको देखा है, उसके बाद वो नीचे डूब गया है। तो कल से ही हमारी टीम तलाश कर रही थी, देर रात तक हमने तलाश करी और आज सुबह जल्दी टीम को 2-3 भागों में बांटा, तो एक उम्मेदगंज की तरफ है, एक तेगड़ा की तरफ है और एक टीम यहीं पे लगाई गई क्योंकि पानी का प्रवाह कम था। इस संदेह में हमने एक टीम यहाँ लगाई, तो उस जो पहली टीम थी ये टीम है, तो उसको सफलता मिली है।
कोटा के रामपुरा में 6 फीट का अजगर की सूचना मिलने पर नगर निगम की टीम ने सर्च ऑपरेशन कर अजगर को पकड़ लिया। यूपी के बांदा में 30 वर्षीय युवक ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। वहीं परिजनों ने युवक को अस्पताल लेकर गए, जहां डॉक्टरों ने युवक को मृत घोषित कर दिया। परिजनों की माने तो युवक अक्सर शराब के नशे में रहता था और मानसिक रूप से परेशान चल रहा था, जिसके चलते उसने आत्महत्या की। वहीं पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है।
जीजा जी हैं, कल रात में अचानक फांसी लगा लिया। हमको 2 बजे रात की सूचना मिली, तो हम अस्पताल लेकर आए। यहाँ सामुदायिक स्वास्थ्य बबेरू में यहाँ डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। हम अपने रिश्तेदारों को और परिवारजनों को सूचना दिया।
आज यह थाने पर सूचना प्राप्त हुई कि बबेरू कस्बे के रहने वाले एक रोहिणी यादव हैं, जिनकी उम्र करीब 30 वर्ष है। इन्होंने अपने घर में ही फांसी का फंदा लगा करके आत्महत्या कर लिया है। इस सूचना पर पुलिस मौके पर पंचायतनामा की कार्रवाई करके उनकी डेड बॉडी को पंचायत पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। घर वालों का कहना है कि ये हमेशा शराब के नशे में रहते थे तथा मानसिक रूप से अवसाद में हमेशा बने रहते थे, जिसके कारण से इन्होंने आत्महत्या किया है।
पंजाब में कोरोना महामारी का असर श्री कृष्ण जन्माष्टमी के त्योहार पर देखने को मिला। कोरोना संक्रमण के मद्देनजर लुधियाना के प्रसिद्ध श्री कृष्ण मंदिर में खास इंतजाम किए गए। पुलिस के साथ मंदिर कमेटी की सुरक्षा व्यवस्था भी तैनात की गई। इसके अलावा सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल रखा गया। हालांकि इस बार मंदिर में प्रसाद बांटने और चढ़ाने की इजाजत नहीं थी।
ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਇਹ ਹੈਗੇ ਜੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਜੋ ਵੀ ਹਦਾਇਤਾਂ ਨੇ, ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਗਾਈਡਲਾਈਨ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਮੰਦਰ 'ਚ ਦਾਖਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਸੈਨੀਟਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਔਰ ਇਹ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਮਾਸਕ ਪਾਇਆ ਹੋਵੇ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਮੰਦਰ 'ਚ ਐਂਟਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸੋਸ਼ਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਦਾ ਪੂਰਾ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਵਾਉਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਸੋਸ਼ਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਪੂਰੀ ਮੇਨਟੇਨ ਹੋਏ।
जो श्रद्धालु लोग भगवान के दर्शन नहीं कर पा रहे हैं, उनके लिए हम ठाकुर जी से प्रार्थना करेंगे और जो ये कोरोना महामारी की जो बीमारी है उसको दूर करने के लिए ठाकुर जी से प्रार्थना करेंगे कि सभी का जो मनोरथ हैं वो पूर्ण हो।